हलो फ्रेंड्स मैं ही मलता स्वागत करती हूं आपका माइफूट माइंस में आज मैं आपके लिए लेकर रही हूं साउथ इंडिया की बहुत फेमस डिस केसर भात या आप इसे सीरा भी कह सकते हैं खाने में बहुत बढ़िया लगता है बनाना बहुत एजी है वीडियो अगर केसर के बना रहे हैं तो केसर तो डालना है ही अब इसे हमें उबलने देना है जब तक चीनी नहीं खुलती है इस सको हमें हिलाना है और उसके बाद इसमें उबल आने देना है यह देखिए एक उबल आ गया है अब हम गैस को कर देते हैं और इसे रख देते हैं ठक कर साइड पर अब बनाते हैं हमारा हम केसर भात सबसे पहले हम ड्राइफ फूट्स को और चमजगी डाला है भूब फूटन डाल रही हूँ आप पसंद का कोई भी ड्राइव ले सकते हैं मैं यहां पी काजु और बादम ले रही हो क्शमिशत को ले रही हूँ क्योंकि मैरे बैचों को किशमिश पसंद आती है आप अपने हिसाब से कॉंटिटी कम्याजादा कर सक काजू को हमने पहले रोस्ट करना है क्षमिश को जाती है इसलिए हमें फटाफट यह देखेंगे यह फूली हो जाएगी फूली शुरू हो जाएगि गैस गल्ड को मैंने अब ऑफ कर दिया है उसी मलब जो पैन हमारा गरम है उसी में यह किश्मिश हमारी बहुत अच्छे से फूल रही है चलिए इसे इहां से हटा लेते हैं ये देखिए डैफुट गो मैंने हटा लिophy और सेम पैन लिया है और सेम कटोरी ली है, जिससे मैंने पानी और चीनी नापा था, अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली है, सूजी, रवा, बारिक वाला, जो नॉर्मल आता है, कहीं भी किसी भी क्राणास्टो पर बहुत इसली मिल जाएगा, इसमें हमें डालना है घी, दो चमच भरके मैं इसमे घी, घी हमें यहाँ पर 1 3rd कटोरी लेना है, यानि कि जो हम सूजी हमने नापी है, जिससे उससे 1 3rd कटोरी हम यहाँ पर घी लेंगे, घी को हमें इसमें अच्छी तरह से मिक्स करते हो है, जब तक सूजी का कलर थोड़ा ब्राउन ना हो जब तक हम इसे कूक करना है, यह द अगर ब्राउन को लड़ा है, तक इसको अच्छी तरह से फ़्राय करना है, अब हमें इसमें टालना है पानी जो हमें पानी उबाल कर रखा ता वो पानी डालेंगे, अगर आप एक दम से ज़्यादा पानी डालेंगे तो यह दिखिए इस तरह से छींटे आते हैं, अब थो मीठा आपकूंछ से मीठा कर सकते हैं मीठा एककॉलोरी परिफेक्ट रहेगा अब तेज मीठा खाना पसंद करते हैं तो पानी ऊपाल एकक नदेता हैं यह देखिए हमारी हमने सारा पानी डाल दिया है अब हमें इशे इसी तरह से लाते हुए कि अच्छी तरह से इसको हमें gradually करना है लेकिन सबसे पहले हम इसमें डालेते है थार फूड कलर क्योंकि हम केसरी भाद बना रहे हैं केसर कलर का हमीं चाहिए सीरा बना रहे हैं वह केसर कलर का होता है यानि की हूँ तोड़ा सा औरेंज होता है इसलिए मैं इसमें डाल रही हूं औरेंज कलर का फूड कलर बहुत एजली मार्किट में मिल जाता है आप यह डाल दीजिए और इससे डालने के तुरंत बाद आप देखेंगे कितना बढ़िया कलर आना शुरू हो गया है हमारे हल्वे का अब इसक कि ओशलों बढ़े माइन खापा से भूचेह ग्याज सचंट सबसे भी बश्याता साब मगया कर देखिए उद्राइव वाजन है श्रूण disci चिर बढ़ गया है जब वाजनी घर स्फषी में तो उड़नों की कि हाई मैं इस सब्कुर्ण को थोड़ा गाढ़ा ओने मेंने तो अब रही हमें इसमें डालना है यह देखे सबसे ऑब ल grace को आरे में और इसमें density डाल देना है किया जा यह देखिए इसको अची तरह से गिर डालने., siya बहुत बहुत , इस हाने शे यह आ खैप Estado टराणा हे हमें कजो वह दूना Rakuten यह देखे इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसे और कुक कर लेते हैं यह देखे जब इस कंसिस्टेंसी में आ जाए ना मतलब हमारा सीरा बनकर हो चुका है तैयार केसर भात हमारा बन गया है खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है बच्चे बड़े सभी को यह पसंद आएगा चलिए से सर्फ कर लेते हैं सर्फ करने के लिए जिस भी बरतन में आप सर्फ करें वहां पर इसको पहले नीचे ड्राय फूट्स लाले और उसके बाद इस पर लगा दे जो आपने सीरा बनाया है वो सीरा डाल दे और फिर उसके बाद हमें इसे पांच मिनट मैं इसको रखा और यह देखे कि देखते ही ना खाने का मन करें इस तरह से यह बन कर थैयार होता है क्या बढ़िया लग रहा है ना देखने में भी बहुत भड़िया लगता है देखिए मैं आपको दिखाती हूं ड्राय फ्रूट्स जो उपर लगे हूं है ना कितने शेयर कीजिए कर सबस्क्राइब कीजिए कर मिलता है नेक्स वीडियो में बाई